दोस्तों, आप यहाँ पर जो ये बॉक्स देख रहे हैं, इसमें बहुत सारा प्रोडक्ट भरा हुआ है। इसे मैंने ए आर ए मार्केट से मंगवाया है। मैं इस ए आर ए मार्केट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट परचेज करना हो तो आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। अगर आप जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दूंगा उस लिंक पर क्लिक करके अगर आप यहाँ से कोई भी प्रोडक्ट खरीदेंगे तो आपको 10% का डिस्काउंट अलग से मिल जाएगा, इस बात को याद रखिएगा। तो चलिए अब मैं इस बॉक्स का अनबॉक्सिंग करता हूं और आपको दिखाता हूं कि इसमें कौन-कौन सा प्रोडक्ट है। तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारा प्रोडक्ट भरा हुआ है। ये मैं पहले उठा लिया। इसमें आप थोड़ा ध्यान से देखिए, यहाँ पर नीचे में क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है ऑटोमेटिक सोल्डर फीडर गन। ये जो है कि देखिए Hoki कंपनी का है। मैं इसे पीछे पलट कर भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर Hoki लिखा हुआ है। Hoki कंपनी एक बढ़िया कंपनी में गिनती आता है। तो इस पर मैं एक अलग से ही वीडियो बना दूंगा। अभी मैं इसका पैकेट दिखा देता हूँ किस तरह का ये पैकेट है। मैं अलग से एक स्पेशल वीडियो इस पर बना दूंगा। तो अभी मैं क्या करता हूँ, फ़िलहाल इसे मैं इधर रख देता हूँ। अब आप यहाँ पर देखिए, ये है 30 वाट का soldering iron. ये जे वाई डी कंपनी का है। ये भी बहुत ही अच्छा कंपनी का ये soldering iron है। अब मैं इसे इधर रख देता हूँ। अब देखते हैं, तो देखिए ये क्या है। तो ये है जो soldering iron का स्टैंड होता है ना, वो है। मैं आपको दिखाता हूँ निकाल के, ये इस तरह का है। यहाँ पर देखिए, ये जो है कि sunshine कंपनी का है। ये भी बहुत ही अच्छा कंपनी है। मैं आपको निकाल कर दिखाता हूँ किस तरह का ये soldering iron का स्टैंड है। तो ये देखिए, ये इस तरह का है। देखिए sunshine कंपनी का है, इसलिए ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का ये होता है। sunshine कंपनी का जो भी सामान होता है। तो इसे मैं फ़िलहाल इधर रख देता हूँ। अब चलिए देखते हैं।
ये जो आप देख रहे हैं ना, ये जो smd machine होता है, जिसे smd rework station बोलते हैं, उसका जो है कि हैंडल जो जिस पर रखते हैं, ब्रैकेट स्टैंड जिसे बोलते हैं, वही है इसमें। यानी कि इसे हॉट एयर गन का हैंडल ब्रैकेट स्टैंड भी कहा जाता है। तो इसे मैं निकाल लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ किस तरह का है। तो देखिए इस तरह का है। तो ए आर मार्केट से अगर आप सामान परचेज करते हैं तो वहाँ पर कोई भी जो प्रोडक्ट होता है उसका जो पार्ट्स होता है वो भी इनके पास अवेलेबल होता है। तो इसे फ़िलहाल इधर रख देते हैं। अब देखते हैं इसमें क्या है। तो देखिए ये जो आप देख रहे हैं ना, ये है mobile phone screen opening stainless steel card tool. इससे आप cell फोन यानी कि mobile, tablet, laptop स्क्रीन को रिमूवल करने वाला टूल है, यानी कि इससे निकाला जाता है उसको। ये पाँच पीस में है, ये प्योर स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है। अगर आप mobile, tablet या laptop रिपेयरिंग का काम करते हैं तो ये टूल आपके लिए बहुत ही काम का है। अब आप यहाँ पर देखिए, ये tweezer है यानी कि चिमटी है, ये पाँच पीस में है। ये सभी Hoki कंपनी का है। देखिए किस तरह का मैं दिखाता हूँ। देखिए इस कवर को खोलता हूँ तो देखिए ये इस तरह का है। यहाँ पर ये देखिए थोड़ा सा मुड़ा हुआ है इस तरीके से। तो चलिए अब मैं दूसरा वाला दिखाता हूँ, सभी को मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह का है। तो देखिए ये इस तरह का है, मैं आपको सामने से दिखाता हूँ। देखिए इस तरह का है। अब मैं आपको तीसरा वाला दिखा देता हूँ। तो देखिए तीसरा वाला ये इस तरह का है। अब मैं आपको चौथा वाला दिखा देता हूँ। तो देखिए ये इस तरह का है। अब मैं आपको पांचवा वाला दिखा देता हूँ। तो देखिए पांचवा वाला ये देखिए इस तरह का है। तो ये सभी जो चिमटी है बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का है, ये Hoki कंपनी का है, इसलिए बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का है। तो अब मैं इसे क्या करता हूँ, इधर रख देता हूँ और देखता हूँ कि इसमें क्या है। तो देखिए ये है Hoki कंपनी का voltage tester. यहाँ पर देखिए Hoki लिखा हुआ है, voltage tester लिखा हुआ है। तो ये Hoki कंपनी का voltage tester है। मैं इसे निकाल कर आपको दिखाता हूँ ये किस प्रकार का है। तो देखिए ये इस प्रकार का है, यहाँ पर लिखा हुआ भी है। देखिए Hoki voltage tester, इसका मॉडल नंबर भी यहाँ लिखा हुआ है। इसमें देखिए दो battery भी आपको मिल जाता है फ्री में इसके साथ में। इस voltage tester को कैसे यूज किया जाता है इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अभी मैं फ़िलहाल इसे इधर रखता हूँ, अब देखता हूँ इसमें क्या है। तो देखिए ये है।
T8000। ये एक तरह का glue है, यानी कि पहले मैं इसे निकाल लेता हूँ तो आपको समझ में आएगा। देखिए इस तरह का ट्यूब में आता है, glue है ये। ये चिपकाने काम करता है। जो mobile रिपेयरिंग काम करते हैं वो अच्छी तरह से जानते हैं कि ये क्या है, ठीक है। तो ये mobile रिपेयरिंग का काम में आता है। तो इसे मैं इधर रखता हूँ। अब देखता हूँ इसमें क्या है। तो देखिए ये है soldering iron, सिरोन कंपनी का है, बहुत ही अच्छा कंपनी है, आप लोग जानते ही होंगे। सिरोन कंपनी काफ़ी बेस्ट कंपनी में गिनती आता है soldering iron में। ये जो soldering iron है इसका मॉडल नंबर है 926। ये 60 वाट का soldering iron है। अब इसे इधर रख देते हैं। अब देखते हैं तो देखिए ये जो है कि ये भी सिरोन कंपनी का ही है। यहाँ पर देखिए सिरोन लिखा हुआ है, इसका मॉडल नंबर है एस टी सिक्सटी टी। ये भी 60 वाट का ही soldering iron है। तो ये जितना soldering iron मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ सभी के लिए मैं स्पेशल एक अलग से वीडियो आपको बनाकर दूंगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इसे फ़िलहाल इधर रखता हूँ। अब आप यहाँ पर देखिए ये वाला आयरन तो आपने ज़रूर देखा होगा। ये सिरोन कंपनी का 60 वाट का आयरन है। इस तरह का आयरन आपको बाज़ार में मिल जाएगा, लेकिन वो डुप्लीकेट वाला रहता है। ये ओरिजिनल है, ये ओरिजिनल है। ए आर ए मार्केट में आपको ओरिजिनल वाला ही सामान मिलता है, डुप्लीकेट यहाँ पर नहीं मिलता है। इस बात को दिमाग में रख लीजिएगा, यहाँ जो भी मिलेगा आपको ओरिजिनल मिलेगा। तो इसे मैं इसके अंदर डालकर अब मैं इसे इधर रख देता हूँ। अब देखता हूँ इसमें क्या है। तो देखिए ये भी soldering iron है, लेकिन ये 30 वाट में है। अब मैं इसे भी इधर रखता हूँ। अब देखता हूँ इसमें क्या है। तो देखिए ये भी soldering iron है, लेकिन ये 60 वाट में है। अब मैं इसे इधर रख देता हूँ और देखता हूँ इसमें क्या है। तो देखिए ये भी soldering iron है, ये भी 60 वाट में है। मैं निकाल के दिखा देता हूँ इसमें किस तरह का soldering iron है। दोस्तों मैं सभी soldering iron को लेकर एक अलग से स्पेशल वीडियो बनाऊंगा, तो आप उस वीडियो को देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि ये सारा soldering iron किस किस तरह का है, सारा कुछ मैं उसमें बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए ये इस तरह का soldering iron है, ये 60 वाट का soldering iron है। तो मैं जब अलग से एक वीडियो बनाऊंगा तो आपको बहुत मज़ा आएगा देखने में। तो इसे मैं इधर रखता हूं और देखता हूं इसमें क्या है। तो देखिए इसमें 3 Nozzle है। ये सबसे पतला वाला है, ये देखिए इसका Nozzle, इससे थोड़ा मोटा ये है, इससे थोड़ा मोटा देखिए ये वाला है। तो तीन तरह का Nozzle है। ये S M D rework station में लगता है, यानी कि smd machine जो होता है ना उसमें लगाया जाता है ये वाला Nozzle. अब देखते हैं कि इसमें क्या है। तो देखिए इसमें क्या है, चलिए आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये है क्या। इसमें जो आप देख रहे हैं ये है क्या, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये है क्या, ठीक है। अब चलिए मैं इसमें दिखाता हूँ क्या है। तो देखिए ये digital thermometer है, देखिए यहाँ पर digital thermometer लिखा हुआ है। तो किस तरह का है चलिए इसे निकालते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसमें किस तरह का थर्मामीटर है। तो देखिए ये इस तरह का थर्मामीटर है, इसमें दो cell भी लगता है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये दो cell है जो यहाँ पर लगाया जाता है। तो ये थर्मामीटर है, तो इसे मैं इसमें रख देता हूँ अभी, ठीक है। अब इसमें देखिए क्या है, ये बड़ा ही काम का चीज़ है। ये है soldering iron टिप क्लीनर, यानी कि जो soldering iron का बीट होता है ना, जो काली पड़ जाती है, उसे ये पूरी तरह से साफ कर देगा। इसमें वो खासियत है। मैं दिखाता हूँ किस तरह का है। तो देखिए ये इस तरह का है। इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा तो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा कि ये किस तरह से काम करता है, ठीक है ना। तो मैं अलग से वीडियो इसका बना दूंगा। अब आगे देखते हैं कि इसमें क्या है। तो देखिए ये भी soldering iron ही है। ये टोनी कंपनी का soldering iron है, ये आठ वाट का है। जो भाई लोग mobile रिपेयरिंग का काम करते हैं उनके लिए तो ये बड़ा ही काम का soldering iron है। देखिए इसमें एक बिट अलग से दिया गया है, ये फ्री में मिलता है एक अलग से बिट। तो ये अच्छी बात है कि एक बिट आपको फ्री में मिल जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ ये जो soldering iron है, ये देखिए किस कंपनी का है, यहाँ पर देख लीजिए। ये देखिए टोनी कंपनी का है, ये आठ वाट में है soldering iron. तो देखिए ये है thirty two in one screwdriver का सेट। इसमें मैग्नेट भी है और इसका जो रड है एक्सटेंशन रॉड वो फ्लेक्सिबल वाला है। तो मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरह का है। मैं इस पर एक अलग से वीडियो ही बना दूंगा, लेकिन मैं अभी इसे खोल कर आपको दिखा देता हूँ कि ये किस तरह का है। तो देखिए ये इस तरह का है, देखिए ये इस तरह का एक आपको ये मिल जाता है। तो ये थर्टी टू इन वन का ये पूरा सेट है। मैं आपको बाद में इसका एक वीडियो बनाकर दिखा दूंगा कि इसे यूज कैसे किया जाता है, उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अब चलिए देखते हैं इसमें क्या है। तो देखिए इसमें है magnify glass.
ये Hoki कंपनी का magnify glass है और इसमें ये यूजर मैनुअल है, तो इसे मैं इसी में रख देता हूँ। तो ये जो magnify glass है इसे कैसे इंस्टॉल करना है, ये जो सारा पार्ट्स इसमें इंस्टॉल करना है वो कैसे करना है, इसके लिए मैं एक प्रॉपर आपको अलग से वीडियो बना कर दूंगा। जो भाई mobile रिपेयरिंग के काम करते हैं उनके लिए तो ये बड़ा ही काम का magnify glass है। अब चलिए देखते हैं इसमें क्या है। तो देखिए ये भी है magnify glass. देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मैग्नीफाई विथ एक्सिलरी क्लिप। तो इसमें बहुत सारा अलग से क्लिप दिया गया है। ये लाइट वाला है, इसमें led light भी लगा हुआ है। तो ये भी बहुत ही बढ़िया है, पहले वाला जो दिखाया था उससे भी बढ़िया ये magnify glass है। इसमें सभी तरह का आपको मिल जाएगा ग्लास, magnify glass. देखिए यहाँ पर ये लाइट, led light लगा हुआ है, देख लीजिए ये वाला led light है। यहाँ पर पांच एलईडी देखिए लगा हुआ है इसमें। और यहाँ पर देखिए ये है magnify glass. इसे कहाँ पर इंस्टॉल करना है यानी कैसे लगाना है, इसके लिए मैं प्रॉपर एक अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। और इसमें क्या है देखते हैं, इसे निकालते हैं। तो देखिए ये भी छोटा वाला एक magnify glass है, यहाँ से पकड़कर <laughs> देखने वाला ये है। तो इस तरह का ये magnify glass है। इसका जो सारा पार्ट्स है इसके अंदर, इसे भी मैं निकालता हूँ और आपको दिखाता हूँ। देखिए इस तरह का ये सारा पार्ट्स है। इसमें एक केबल भी दिया हुआ है एलईडी जलाने के लिए, ठीक है। और ये सारा पार्ट्स जो है कि कहाँ पर लगेगा, कैसे लगेगा, इसके लिए प्रॉपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा आप लोगों के लिए। आप उस वीडियो में देख लीजिएगा कि ये सारा पार्ट्स कहाँ पर कैसे कैसे लगाया जाता है, डिटेल से मैं एक वीडियो अलग से बना दूंगा, ठीक है। अब देखते हैं इसमें क्या है। तो देखिए ये है smd rework station board, यानी कि ये जो है कि smd machine का जो है सर्किट बोर्ड है, जो सर्किट बोर्ड अंदर में लगाया जाता है smd machine में। और ये दो नोब है, ये जो दोनों नोब है वो देखिए एक नोब यहाँ दूसरा यहाँ पर लगता है। तो ये सर्किट बोर्ड है smd machine का, ठीक है। अब देखते हैं इसमें क्या है। तो देखिए ये है electric desoldering iron. यहाँ पर देखिए इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है ये वाला। अब इसे निकालते हैं और आपको दिखाते हैं इसमें किस तरह का जो है कि डिसोल्डरिंग आयरन है। तो देखिए ये इस तरह का है और इसमें क्या पहले निकाल लेते हैं। तो देखिए इसमें ये यूज़र मैनुअल है और क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ। पहले इसे मैं इधर रख देता हूँ। और यहाँ पर देखिए इस डिसोल्डरिंग आयरन को क्लीन करने के लिए एक देखिए लंबा जैसा सुई मिल जाता है, देखिए इस तरह का, और एक Nozzle इस तरह का आपको मिलता है अलग से, ठीक है। तो इसे मैं इसी में रख देता हूँ। अब चलिए इसे निकालता हूँ और आपको दिखाता हूँ ये किस तरह का है। तो देखिए ये इस तरह का है। इस पर भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि इसे यूज कैसे किया जाता है, ठीक है। तो अभी मैं फ़िलहाल इसे मैं इधर रख देता हूँ और दिखाता हूँ कि इसमें क्या है। तो देखिए इसमें क्या है, तो इसमें है S M D rework station का हैंडल, यानी कि smd machine जो होता है उसका हैंडल है। ये maxx कंपनी का है। maxx कंपनी बहुत ही बढ़िया कंपनी कहलाता है। तो मैं इसे निकाल कर आपको दिखाता हूँ किस तरह का इसमें हैंडल है। तो देखिए इस तरह का ये हैंडल है। तो ये maxx कंपनी का है, तो ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का ये हैंडल है। अब चलिए देखते हैं इसमें क्या है। तो ये बॉक्स मैं बाद में खोलूँगा, पहले मैं इसके अंदर और देख लेता हूँ क्या है। तो देखिए ये मेट है। जो भाई mobile रिपेयरिंग का काम करते हैं उनके लिए तो ये बड़ा ही काम का चीज़ है। तो ये किस तरह से इस्तेमाल होता है, इसमें क्या-क्या खासियत है, इसके लिए मैं प्रॉपर एक अलग से वीडियो बना दूंगा। देख लीजिए ये इस तरह का है। अब ये देखिए आखिरी प्रोडक्ट बचा हुआ है। अब इसमें क्या है, तो इसमें है smd rework station, यानी कि smd machine है। ये क्विक कंपनी का इसका मॉडल है आठ सौ सत्तावन डी डब्ल्यू प्लस। तो चलिए अब इसे फटाफट खोलते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसमें किस तरह का smd machine है। तो चलिए देखते हैं कि इसमें क्या है। तो देखिए ये है इसका पावर कोड। ये जो smd machine है इसका ये पावर कोड है। अब चलिए यहाँ पर तो इसका हैंडल दिख रहा है smd machine का। ये है हैंडल ब्रैकेट स्टैंड। इसे कहाँ लगाया जाता है ये सब तो मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। अभी मैं इसे फ़िलहाल बाहर निकालता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह का smd machine है। तो देखिए ये इस तरह का है। पीछे की तरफ यहाँ पर देखिए क्या-क्या लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है इनपुट एसी 220 वोल्ट, पावर 600 वाट, फ्यूज चार एम्पेयर, मेड इन चाइना। और सामने की तरफ दिखाते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर ये हैंडल देख लीजिए, इस तरीके का है, जहाँ से एयर निकलेगा, हीट निकलेगा। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर क्विक आठ सौ सत्तावन डी डब्ल्यू प्लस मॉडल। यहाँ पर टेम्परेचर आपको दिखेगा, यहाँ पर एयर कंट्रोल का नॉब है ये वाला, यहाँ पर टेम्परेचर कंट्रोल का नॉब है, यहाँ पर पावर ऑन ऑफ का स्विच है। इस smd machine का भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इतना सारा सामान मैंने ए आर ए मार्केट से मंगवाया है। अगर आपको भी इनमें से कोई भी सामान मंगवाना हो या फिर और भी बहुत तरह का सामान है ए आर ए मार्केट के पास जहां से आप परचेज कर सकते हैं, एक बार आप उनके वेबसाइट पर जाकर सर्च जरूर कीजिएगा। हो सकता है कि कोई सामान आपको, कोई प्रोडक्ट, कोई पार्ट्स आपको काम का हो, वो आप खरीदना चाहें तो खरीद सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिया हूं, वहां से अगर उस लिंक पर अगर क्लिक करके आप कोई भी सामान ए आर ए मार्केट से परचेज करेंगे तो आपको दस परसेंट का discount मिलेगा। ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए, आगे जो भी प्रोडक्ट है यहाँ पर उनमें से बहुत से प्रोडक्ट पर मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, ठीक है। तो वो सब भी वीडियो आप ज़रूर देखिएगा।